नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर Ram Pandey और आज बात करेंगे कि एक ऐसे Mutual Fund की जिसने एक लाख रुपए अगर आप इसमें इन्वेस्ट किए होते तो आज वो लगभग बहत्तर लाख के करीब आपके पैसे हो गए होते। यानी सिर्फ 25 साल के अंदर आपका एक लाख अगर आपने उस पर LUMPSUM किया होता तो आज 25 साल बाद वो बहत्तर लाख रुपए का अमाउंट बन गया होता। जी बिल्कुल, अगर हम अपने पैसे को जो सेव करते हैं उसको चाहते हैं कि इन्वेस्ट करें और हमारे पास कोई ऐसे नॉलेज नहीं रहता है कि how to invest the saving in share market, तो भाई आपके लिए Mutual Fund एक ज़बरदस्त आपके लिए साबित हो सकता है। क्योंकि Mutual Fund की बात करें आगे के भविष्य में तो लगभग हमारे Mutual Fund में इतनी बढ़िया रफ्तार पकड़ के रखी है और आपको लगभग Mutual Fund इंडस्ट्री में बीते साल 2023 में कुल जो M U, A U M size है, एसेट्स अंडर मैनेजमेंट, वो 50 लाख करोड़ के करीब पार हो चुका है। यानी 50 लाख करोड़ Mutual Fund इंडस्ट्री में लोगों ने पैसे इन्वेस्ट कर दिए। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि लोग कितना विश्वास करते हैं Mutual Fund में, क्योंकि देखिए भारत के अंदर बहुत सारा फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं है, नॉलेज नहीं है, और पर उनके पास सेविंग है, वो चाहते हैं कि पैसा इन्वेस्ट हो भारत की इकोनॉमी के अंदर, तो उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, वो Mutual Fund. आप Mutual Fund के अंदर SIP भी कर सकते हैं, सिस्टमेटिक investment प्लान, यानी हर महीने आप कुछ सेविंग करते हैं उसको आप इन्वेस्ट करते हैं, या आपके पास एक ह्यूज अमाउंट है उसको चाहते हैं कि आप एक बार में इन्वेस्ट करें। आज हम एक ऐसी फंड की बात करेंगे जहां पे आप अगर जब इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था उस समय अगर आपने पैसे इन्वेस्ट किए होते तो आज वो लगभग एक लाख का जो LUMPSUM था वो बहत्तर लाख में कन्वर्ट हो चुका होता। जी हाँ बिल्कुल, बात करेंगे हम इस फंड की, क्योंकि इस फंड ने फंड की शुरुआत जो हुई थी 1998 में हुई थी, यानी उन्नीस सौ अंठानवे में फंड की शुरुआत हुई थी और 30 जनवरी 2023 तक किसी निवेशक अगर एक लाख रुपए इसमें फंड में जमा किया होता, एक लाख रुपए, तो आज उसके लगभग बहत्तर लाख के करीब हो गए होते। क्योंकि इस अवधि में उसने लगभग 18% का CAGR यानी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट बना करके दिया है। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका पैसा सिर्फ 25 साल के अंदर, सिर्फ 25 साल के अंदर लगभग इतना हो गया होता, यानी कि लगभग आपका बहत्तर तिहत्तर लाख के करीब हो गया होता। अगर इसकी बेंचमार्क की बात करें तो बेंचमार्क इसका जो है वो, आ, बेंचमार्क है large Nifty large mid cap mid fund one two fifty, और इसके जो बेंचमार्क है, बेंचमार्क ने लगभग 14% का रिटर्न्स बना के दिया है। यानी जब भी हम कोई भी Mutual Fund लेते हैं तो उसका एक बेंचमार्क होता है जिसमें वो बिलोंग करता है, और उस बेंचमार्क ने 14 यानी लगभग साढ़े फोर्टीन परसेंट के रिटर्न्स बना के दिया है। लेकिन इस फंड ने, Mutual Fund जो हम जिसकी बात कर रहे हैं, इसने जो बेंचमार्क है उसे कहीं अधिक रिटर्न्स बना करके आपको दिया है। और उसके बेंचमार्क के अकॉर्डिंग भी अगर आपको रिटर्न्स मिलता तो वो बेंचमार्क के अकॉर्डिंग आपका 25 साल में लगभग 32 लाख रुपए होता, अगर बेंचमार्क के अकॉर्डिंग ही रिटर्न बना के देता तो। लेकिन इस फंड ने बेंचमार्क से कहीं ज़्यादा रिटर्न्स बना के दिया है और आज आपका अमाउंट वो क्या होता है कि लगभग बहत्तर लाख के करीब हो जाता। हम आ, इसके पैसे होते कहाँ हैं निवेश सर, मैं इसके बारे में बात करूंगा। जो हम Mutual Fund की बात कर रहे हैं उस Mutual Fund के पैसे कहाँ इन्वेस्ट होते हैं, तो लार्ज एंड मिड कैप की फंड होती है भाई। ये लार्ज एंड मिड कैप के फंड की बात कर रहा हूं, जहां पे लगभग 250 कंपनियों के स्टॉक में निवेश किया जाता है। यानी कि जो मैक्सिमम पैसे होते हैं वो लार्ज कैप में और मिड कैप में आपके पैसे जाते हैं। लार्ज कैप में यहाँ पे 58% के पैसे करीब 58% करीब आपके पैसे लार्ज कैप में जा रहे हैं। लार्ज कैप का मतलब होता है कि टॉप 100 कंपनियों में आपके पैसे जा रहे हैं, टॉप 100 कंपनियों में आपके पैसे जा रहे हैं। और मिड कैप का मतलब होता है कि नेक्स्ट के 150 टॉप कंपनियों में आपके पैसे जा रहे हैं। तो इसमें लगभग 58% करीब आपके पैसे वो जा रहे हैं लार्ज कैप में, और बाकी 38% पैसे जा रहे हैं वो मिड कैप के अंदर जा रहे हैं, और 4% स्मॉल कैप के अंदर जा रहे हैं। इसकी अगर हम लोग एयूएम साइज की बात करें तो वो लगभग 9,636, यानी लगभग मान लीजिए साढ़े नौ हजार करोड़ के करीब इसका जो एएमयू साइज है, यानी ह्यूज अमाउंट इस इसमें इन्वेस्ट किया गया है, कोई डाउट नहीं है। इसकी जो आ, बाकी इंफॉर्मेशंस की बात करें तो वो भी सब ठीक ठाक चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस फंड ने अभी तक 25 साल के अंदर, इसके एज 25 साल के अंदर हो गई है, और 25 साल के अंदर अगर आप इसमें पैसे इन्वेस्ट किए होते तो आज आपका पैसा लगभग बहत्तर लाख के करीब हो गया होता। और इस फंड का नाम की बात करें तो इस फंड का जो नाम है वो है भैया ICICI Prudential large and mid cap fund, ICICI Prudential large and mid cap fund, जहां पे आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करके एक ह्यूज रिटर्न्स पा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। लाइक सब्सक्राइब <laughs> कर दिया करो यार, कौन से पैसे लगते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, बाय बाय।